मदुमक्य हमेशा उंचाई पर चत्ते क्यों लगाती हैं? आपने एक्सर देखा होगा कि मदुमक्य पेडों की उंची डालियों, चट्टानों या खंबों पर अपना चत्ता बनाती हैं कभी-कभी वे घरों की चतों या खिड़कियों के पास भी अपना घर बना लेती हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि वे ऐसा करती क्यों हैं? क्या जमीर पर चत्ता बनाना उनके लिए आसान नहीं होगा? आज हम इस वीडियों में मदमक्यों के चत्ते बनाने के आदत के पीछे कुछ रहस्यों को उजागर करेंगे जिनमें से पहला है सुरक्षा मदमक्यों को कई शिकारियों से खत्रा होता है जैसे कि भालू, शैद, के चोर और पक्षी उचाई पर चत्ता बनाने से उन्हें इन शिकारियों से बचने में मदद मिलती है उचे इस्तानों तक पहुँचना शिकारियों के लिए मुश्किल हो जाता है और मदमक्यों को उनसे लड़ने या भागने का अधिक समय मिल जाता है अगला है जलवाई नियंतरन मदमक्यों को अपने चत्तों को एक निश्चे तापमान और आदरता पर बनाए रखना होता है ताकि शैद और मदमक्यों के लारवा को सुरच्चित रखा जा सके उचाई पर चत्ता बनाने से उन्हें तापमान और आदरता को नियंतरत करने में मदद मिलती है हवा में उपर की ओर ठंडी हवा होती है जो छत्ते को ठंडा रखने में मदद करती है इसके अलावा उचाई पर हवा का प्रवाव अधिक होता है जो छत्ते को हवादार रखने और नमी को कम करने में मदद करता है अगला है शिकार को देखना फूलों से पराग इखटा करना मदमक्यों का मुख्यकार है उचाई पर छत्ता बनाने से उन्हें आसपास के छेतर का बहतर द्रश मिलता है और वे आसानी से फूलों का पता लगा सकती है यह उन्हें कम दूरी तै करने और अधिक पराग इखटा करने में मदद करता है अगला है हवा की रुकावट कम होना मदमक्या छोटी जीव होती है और तेज हवाओं में उड़ना उनके लिए मुश्किल हो जाता है उचाई पर छत्ता बनाने से उन्हें हवा के रुकावट से बचने में मदद मिलती है कुलेस्तान पर हवा का प्रवाव अधिक होता है जिससे मदमक्यों को आसानी से आने जाने मदद मिलती है